हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha, Kanpur kitchen dot com में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ अपने किचन का टूर शेयर करने वाली हूँ। अगर आपको मेरा ये आज का वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और सब्सक्रिप्शन का कोई चार्ज नहीं होता है, ये बिल्कुल फ्री है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो चलिए सबसे पहले मैं दिखाती हूँ अपने किचन का फाइनल लुक जो कि एल शेप में बनी हुई है। आप देख सकते हैं इसका जो कलर कॉम्बिनेशन मैंने चूज किया हुआ है वो वाइट एंड पर्पल कलर का है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। लाइट कलर होने की वजह से मेरी जो किचन है वो छोटी होने के बावजूद भी बड़ी दिखती है। इसके जो टाइल्स का कलर रखा हुआ है वो भी मैंने लाइट कलर का रखा हुआ है। बीच में एक एक थोड़ा सा डार्क कलर का हो गया है जो कि दिखने में काफ़ी अच्छा लगता है। सबसे साइड में आते हैं तो यहाँ पर एक लंबी सी सेल्फ बनी हुई है। ये देखिए इस तरह से ये काफ़ी लंबी सेल्फ बनी है जिसमें हम ओवन वगैरह रख सकते हैं। तो इसके ऊपर मैंने इस तरह से एक सेल्फ निकलवाई हुई है जिसे दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है ताकि हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा स्टोरेज कर सकें। ये देखिए इसके जो कब्जे हैं वो मैंने सारे अच्छी क्वालिटी के स्टेनलेस स्टील के लगवाए हुए हैं। और इसके नीचे जस्ट है ये ओवन वाला सेक्शन है, ये मैंने ओवन के लिए बनवाया हुआ है। अभी मैंने इसे ऑर्गेनाइज नहीं किया हुआ है, जस्ट ये अभी तैयार हुई है मेरी किचन। ऑर्गेनाइज करने के बाद मैं आपको फिर से एक बार इसका टूर करा दूँगी। जस्ट उसके नीचे एक और सेल्फ है जो मैंने मिक्सी है, जूसर वगैरह के लिए निकलवाई हुई है। उसके जस्ट नीचे मैंने दो छोटी छोटी सी ड्रॉयर निकलवाए हुए हैं ताकि उसमें हम जो भी बेकिंग से रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं, जो सामान होते हैं लाइक ग्लव्स वगैरह, उसमें आराम से रख सकते हैं। और उसके नीचे एक और थोड़ी सी बड़ी सी सेल्फ है, इसे भी मैंने इस तरह से दो पार्ट में डिवाइड किया हुआ है। इसमें मैं अपने जो वीडियो से रिलेटेड शूटिंग वाले जो बर्तन वगैरह होते हैं नॉन स्टिक के, ये है मेरे किचन का काउंटर टॉप जो कि ब्लैक कलर के ग्रेनाइट है और ये पहले का बना हुआ था। इसमें मैंने कोई चेंजमेंट नहीं करवाया हुआ था क्योंकि मुझे ब्लैक कलर का रखना था तो इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लगी, तो मैंने इसी के ऊपर इस तरह से बनवाया हुआ है। जहाँ से आपको ज्वाइंट दिख रहा होगा, इतनी ये वाली सेल्फ बड़ी हुई थी तो मैंने इसमें इस तरह से ज्वाइंट करके ग्रेनाइट लगवाया हुआ है। अब देख लेते हैं इसके बास्केट। तो सारी जो भी बास्केट है मैंने स्टेनलेस स्टील की कंपनी की बास्केट लगवाई हुई हैं जो कि एकदम फिनिश्ड हैं। ये देखिए ये प्लेन बास्केट मैंने अपने किचन में ज़्यादा इस्तेमाल की हुई है ताकि हम अपने उसमें अपनी मर्ज़ी के अनुसार जो भी चीज़ें ज़रूरत के हिसाब से रख सकते हैं। ये है देखो प्लेट्स के लिए बास्केट, तो इसमें हम छोटी-छोटी प्लेट्स रख सकते हैं। साइड का जो एरिया है उसमें हम कटोरी वगैरह रख सकते हैं। उसके जस्ट नीचे एक और बास्केट है, आ, ये भी थाली, बड़ी-बड़ी थाली या प्लेट्स ट्रे वगैरह आप इसमें इजीली रख सकते हैं। मैंने अच्छी क्वालिटी का चैनल स्टेनलेस स्टील का लगवाया हुआ है।
ये है गैस, जहाँ पर गैस रखनी है उसके जस्ट नीचे ये वाला कटलरी का सेक्शन है, जहाँ पर हम चमचे, छन्नी या जो भी छोटे छोटे चम्मच, बड़े बड़े चमचे, सारी चीज़ें आप कटलरी में रख सकते हैं बहुत आसानी से। यहाँ पर जस्ट उसके नीचे दो बास्केट मैंने प्लेन बास्केट लगवाई हुई हैं। उसके साइड में है कॉर्नर, कॉर्नर वाले पोर्शन में मैंने कुछ नहीं किया हुआ है, उसे ऐसे ही रखा है क्योंकि मुझे इसके अंदर आटे की टंकी और सिलेंडर रखना था, तो फिर बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं बचता है। उसके बगल में ये वाली मैंने पतली सी बास्केट लगवाई हुई है जिसमें हम बॉटल है, सॉस की बॉटल है, आराम से रख सकते हैं या बच्चों के टिफ़िन वगैरह रख सकते हैं। जस्ट उसके बगल में ये है, यहाँ पर मैंने ताकि जो बड़े-बड़े दाल चावल वगैरह के डिब्बे होते हैं वो हम इसमें ईजिली रख सकें, क्योंकि भारी हो जाते हैं तो ऊपर से निकालने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। ये है सिंक के नीचे वाला एरिया, तो उसे मैंने ऐसे ही खाली रखा हुआ है क्योंकि उसके अंदर जो है वो डस्टबिन वगैरह रखनी थी। साइड में थोड़ी सी जगह बच रही थी तो मैंने एक बास्केट और लगवा दी थी ताकि जो क्लीनिंग के इससे रिलेटेड जो भी सामान है वो हम उसमें ईजिली रख सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक छोटी सी सिंक लगवाई हुई है, इसमें हमें बर्तन नहीं धोने हैं, इसमें हम जैसे सब्जी धो सकते हैं या दालें वगैरह धुलनी है तो इसमें धो सकते हैं, हाथ धो सकते हैं। और सिंक के जस्ट ऊपर की जो कैबिनेट है उसमें हमें आरओ रखना है। अभी मैंने इसमें पार्टीशन डलवा दिया था, बट ये इस तरह से मैं बहुत ही आसानी से इसे हटा भी सकती हूँ। अब आते हैं इसके बगल वाले सेक्शन में। ये वाला जो सेक्शन है वो क्रॉकरी का है, तो इस वाले कैबिनेट में हम अपनी जो भी महंगी महंगी क्रॉकरी वगैरह, जो भी कांच के बर्तन हैं वो रख सकते हैं। जस्ट इसके बगल में ये वाली कैबिनेट जो है, और इसमें हम जो भी डिब्बे वगैरह रखना चाहें वो रख सकते हैं। इसे मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंग रख रखा हुआ है, जितनी हाइट के डिब्बे आपको नीचे वाले सेक्शन में रखने हैं उस तरीके से आप इसे बनवा सकते हैं। तो ये उसके जस्ट बगल में थोड़ी सी बड़ी कैबिनेट है। ये है चिमनी का सेक्शन। ये है ब्लो हॉट की चिमनी जो कि 10 साल की गारंटी है इसमें। और इसके नीचे का जो है वो स्टेनलेस स्टील का है, इजीली क्लीन हो जाता है। और ये है एक बड़ी सी कैबिनेट जिसमें हम बहुत सारे डिब्बे वगैरह रख सकते हैं। और ये भी मैंने अपनी सारे जितने भी रखे हैं मैंने अपनी हाइट के अकॉर्डिंग इन्हें इसमें पार्टीशन डलवा।
ये यहाँ पर मैंने अपना फ्रिज रखा हुआ है और फ्रिज के बगल में ये अलग से मैंने सिंक बनवाया हुआ है जो कि स्पेशली बर्तन धोने के लिए बना हुआ है। तो ये मैंने वुडन में सेट किया हुआ है। नीचे इसके जो कैबिनेट बने हुए हैं उनमें अभी तो कुछ नहीं रखा हुआ है, चाहे तो डस्टबिन रख सकते हैं या हम इसमें सब्जी की बास्केट वगैरह रख सकते हैं, जैसे आलू प्याज वगैरह। तो ये होता है हमारे किचन का फाइनल टूर जो कि आपने देख लिया होगा। I hope कि आपको पसंद आया होगा और पसंद आया हो तो एक लाइक तो बनता ही है। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।